नमस्कार, सात अगस्त आज डेट है और आज हम बात करने वाले हैं Chemistry mcqs की, जिसमें हम ionic solid, covalent solid, molecular solid और मेटालिक सॉलिड से रिलेटेड जो है mcqs करने वाले हैं। और ये आपका जो है वो क्लास प्लस टू का एनसीईआरटी का जो है वो फर्स्ट चैप्टर है, solid state. तो जो यहाँ पर बेसिक बेसिक टर्मिनोलॉजी मैं बताऊंगा आपको, बेसिक चीज़ें आपको यहाँ पे बताऊंगा जो आपको NEET और टीचिंग एग्जाम्स में जो है वो काफ़ी लाभदायक रहने वाली है। Chemistry mcqs का हमारा जो है ये तीसरा लेक्चर है। इससे पहले दो लेक्चर हो चुके हैं और दो लेक्चर हमारे जो है वो सैटरडे संडे को आते हैं, यानी कि Chemistry का जो mcqs का जो सीरीज रहता है हमारा वो ओनली सैटरडे और संडे को रहता है। तो आप अगर प्रीवियस जो लेक्चर देखना चाहते हैं तो आप ऊपर आई बटन में देखिएगा यहाँ पे, ठीक है, आपको वहां पर मिल जाएंगे। तो ये सारे के सारे जो क्वेश्चंस हैं वो बिल्कुल आपको जो है वो बेसिक जो टर्मिनोलॉजी होती है वहां पर वहां पर पूछ जाते हैं, ठीक है। कॉम्पिटिटिव लेवल एग्जाम्स में हर एक जगह आपको ये देखने को मिलेंगे, चाहे वो NEET का एग्जाम हो, चाहे वो टीचिंग का एग्जाम हो, ठीक है, हर एक जगह आपको ये क्वेश्चन जो है वो देखने को मिलेंगे। तो आप इसको बिल्कुल भी भूल स्किप मत कीजिएगा वीडियो को। वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर जरूर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है। उससे पहले अगर आपने GK TRICK APP को डाउनलोड नहीं किया तो डाउनलोड कीजिए, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। देखो, Biology बैच और Chemistry बैच मेरे द्वारा चलाया जा रहा है। Biology बैच जो रहता है मेरा वो मंडे से फ्राइडे रहता है शाम को तीन बजे। तो Biology बैच में आप एनरोल कर सकते हैं। कोड यूज़ करना है B two Q F I code use करना है। और अगर Chemistry बैच में आप टाइमिंग देखना चाहते हैं तो सैटरडे संडे यानी कि तीन बजे जो है हमारा Chemistry बैच जो है रहता है, GK TRICK APP के अंदर लाइव रहता है हमारा। तो कैमकोज इसके लिए कोड यूज़ करना है। क्या यूज़ करना है? कैमकोज कोड यूज़ करना है, C H E M C O S E code जो है उसके लिए यूज़ करना है। टेलीग्राम चैनल का जो है मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ, आप वहाँ से जो है वो लिंक पे क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं टेलीग्राम चैनल को। यहाँ पर आपको पीडीएफ्स वगैरह मिल जाती है और आपको यहाँ पे क्विज जो है वो कंडक्ट की जाती है यहाँ पे आपके लिए, और आपको यहाँ पे जो डेली वीडियो के लेक्चर्स होते हैं वो भी आपको जो है वो लिंक के रूप में शेयर कर दिए जाते हैं। और साथ साथ जो है वो HPTET TGT arts के नोट्स भी हैं, जो जीके की तैयारी कर रहा है वो भी इसको परचेज कर सकते हैं। साइकोलॉजी के नोट्स भी हैं CTET की तैयारी के लिए और HPTET की तैयारी के लिए, और Tet MEDICAL और Tgt MEDICAL के क्वेश्चन पेपर भी आपको मिल जाएंगे यहाँ पे, तो आप इसको भी परचेज कर सकते हैं, ठीक है। तो अब चलता हूँ फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। Which of the following have ions as their constituent particle. अब इनमें से कौन से ऐसे सॉलिड्स हैं जिनके पास जो है वो आयंस जो है वो एज अ कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल जो है वो रहते हैं। तो कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स जो होते हैं वो क्या होते हैं, जिस चीज से कोई चीज बनेगी वहां पे कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स होते हैं, ठीक है। तो याद रखना आपको आयंस जो हैं आपके एज अ कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स कहाँ होते हैं, वो आयनिक सॉलिड में होते हैं। कहाँ होते हैं? आयनिक सॉलिड में होते हैं। तो यहाँ पे डी ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर है। कोवलेंट सॉलिड में आपको कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स देखने को मिलेंगे एटम्स, और मॉलिक्यूलर सॉलिड में कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स देखने को मिलेंगे आपको मॉलिक्यूल्स, और साथ ही साथ जो मेटालिक सॉलिड्स होते हैं वहां पर कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स देखने को मिलेंगे आपके मोबाइल इलेक्ट्रॉन्स या फिर आपके वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स, या फिर जो आपके पॉजिटिवली जो चार्ज्ड जो कर्नेल्स होते हैं वो आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो यहां पर याद रखना कि आयंस किसके कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स हैं, वो आयनिक सॉलिड के। डी ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देते हैं, in which of the following solid the ions are arranged in closed packed structures having strong electrostatic forces of attraction. इनमें से कौन से ऐसे सॉलिड हैं जिसमें आयंस जो हैं वो अरेंज्ड रहते हैं क्लोज पैक्ड स्ट्रक्चर्स में और वहां पर strong electrostatic forces of attraction देखने को मिलता है। तो इनमें से वो सॉलिड है आपका, वो आयनिक सॉलिड है, क्योंकि यहाँ पर आयंस होते हैं और वहां पर जो है वो जब आयंस होते हैं तो वो क्लोज पैक्ड स्ट्रक्चर्स में रहता है। क्यों रहता है? क्योंकि वहां पर strong electrostatic forces of attraction जो है वो रहती है। और ये स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्सेस को हम क्या बोलते हैं, कूलम्बिक फोर्सेस भी बोलते हैं। और ये किसकी वजह से रहती है, वो आयंस की वजह से रहती है। तो याद रखना आपको डी ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर है कि आयनिक सॉलिड में आयंस जो है वो कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल भी होते हैं, क्लोज पैकिंग स्ट्रक्चर में भी रहते हैं और वहां पर strong electrostatic forces of attraction भी देख-, देखने को मिलती है। तो डी ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देते हैं, which of the following solid is non conducting in solid state. इनमें से कौन से ऐसे सॉलिड हैं जो नॉन कंडक्टिंग नेचर के हैं solid state में, solid state में। तो देखो आयनिक सॉलिड जो है आपके वो जनरली नॉन कंडक्टिंग नेचर के रहते हैं, यानी कि वो कंडक्ट नहीं कर पाते इलेक्ट्रिसिटी को, क्योंकि वहां पे आयंस की जो है वो कमी रहती है, ठीक है। जब वो मोल्टन स्टेट में आते हैं यानी कि लिक्विड स्टेट में आते हैं तो वो कंडक्ट कर लेते हैं इलेक्ट्रिसिटी को। तो याद रखना है आपको आयनिक सॉलिड जो है वो solid state में जो है वो इंसुलेटर्स की तरह बिहेव करते हैं, और जब मोल्टन स्टेट में आते हैं तो वो कंडक्टर्स की तरह बिहेव करते हैं। तो यहाँ पे डी ऑप्शन इसका, ए ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर है। अब देखो कोवलेंट सॉलिड जितने भी होते हैं वो आपके कैसे होते हैं, वो इंसुलेटर्स की तरह बिहेव करते हैं। कैसे होते हैं? इंसुलेटर्स की तरह बिहेव करते हैं। मेटालिक सॉलिड जितने भी होते हैं वो आपके कैसे होते हैं, वो भी इंसुलेटर की तरह बिहेव करते हैं। सॉरी, मेटालिक सॉलिड जो है आपके वो आपके कंडक्टर्स की तरह बिहेव करते हैं।
कंडक्टर्स की तरह बिहेव करते हैं, और मॉलिक्यूलर सॉलिड जो होते हैं आपके वो इंटर इंसुलेटर की तरह बिहेव करते हैं, याद रखना आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन देते हैं, in which of the following solids the constituent particles are atoms and generally belong to non metals. इनमें से कौन से ऐसे सॉलिड हैं जिसमें कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स हैं वो एटम्स हैं और वो आपके सॉलिड जो है वो नॉन मेटल से बिलोंग करते हैं। याद रखना है आपको कि कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल एटम्स किस में होते हैं आपके कोवलेंट सॉलिड में, और वो कोवलेंट सॉलिड जो है वो नॉन मेटल से भी जो है वो बिलोंग करते हैं। तो डी ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर है। इनको हम क्या बोलते हैं, नेटवर्क सॉलिड भी बोलते हैं, और यहाँ पर आपको कोवलेंट बॉन्डिंग भी देखने को मिलेगी, और ये इंसुलेटर्स की तरह बिहेव करते हैं, और मेल्टिंग पॉइंट इनका हाई रहता है और फिजिकल नेचर इनका हार्ड रहता है। Diamond, graphite, quartz, silicon carbide और ये सब जो है इसके एग्जाम्पल रहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे डी ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following covalent solid act as conductor. अब देखो कोवलेंट सॉलिड यहाँ पर इंसुलेटर्स की तरह बिहेव करते हैं, लेकिन एक एक्सेप्शन रहती है, एक्सेप्शन रहती है कि कौन सा कोवलेंट सॉलिड ऐसा है जो कंडक्टर की तरह बिहेव करता है। याद रखना आपको ग्रेफाइट जो है वो नॉन मेटल वावा किसकी तरह बिहेव करता है, कंडक्टर्स की तरह बिहेव करता है, क्योंकि इसके पास एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन जो है वो बच जाता है। ठीक है, तो सी ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर है कि कोवलेंट सॉलिड ऐसा जो कंडक्टर की तरह बिहेव करता है वो है ग्रेफाइट। बाकी सब डायमंड कार डायमंड, सिलिकॉन कार्बाइड और क्वार्ट्स, ये सब आपके जो है वो इंसुलेटर्स की तरह बिहेव करते हैं। अब मैं आपको आयनिक सॉलिड के कुछ जो है वो एग्जाम्पल बताता हूँ। आयनिक सॉलिड के कुछ एग्जाम्पल बताता हूँ, जैसे आपका एन ए सी एल आ गया, आपका आ गया कॉपर सल्फेट आ गया, जिंक सल्फाइड आ गया, सोडियम नाइट्रेट आ गया और मैग्नीशियम ऑक्साइड आ गया। ये सब आपके आयनिक सॉलिड के एग्जाम्पल्स रहते हैं, इसको भी नोट डाउन कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देते हैं, which of the following statement is correct. इन चारों स्टेटमेंट में से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? तो याद रखना है जो मॉलिक्यूलर सॉलिड्स होते हैं वहाँ पर कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स जो है वो आयंस नहीं होते हैं, वहाँ पर मॉलिक्यूल्स जो है वो कॉन्स्टेंट पार्टिकल्स होते हैं। तो ये फर्स्ट स्टेटमेंट बिल्कुल गलत, गलत हो गई। अब देखो molecular solids show hydrogen bonding, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है कि मॉलिक्यूलर जो सॉलिड्स होते हैं वो हाइड्रोजन बॉन्डिंग भी शो करते हैं, डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन भी शो करते हैं, और वहाँ पर जो है वो लंदन फोर्सेस भी लगी हुई होती हैं, यानी कि वीक वंडरवॉल फोर्सेस भी जो है वो लगी हुई होते हैं। तो बी ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर है। अब मॉलिक्यूलर सॉलिड जो है वो जनरली हार्ड नहीं होते, वो सॉफ्ट होते हैं। कैसे होते हैं? सॉफ्ट होते हैं। और जो मॉलिक्यूलर सॉलिड होते हैं वो कंडक्टिंग नेचर के नहीं होते, वो इंसुलेटर्स होते हैं। कैसे होते हैं? इंसुलेटर्स होते हैं। तो बी ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देते हैं, select the odd one out, इनमें से कौन सा ऑड है, ठीक है, याद रखना है आपको। तो सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड ये मॉलिक्यूलर सॉलिड है, आर्गोन मॉलिक्यूलर सॉलिड है, आइस आपका मॉलिक्यूलर सॉलिड है, आयोडीन जो है आपका मॉलिक्यूलर सॉलिड है, नेप्थलीन आपका जो है मॉलिक्यूलर सॉलिड है, ये आपको याद रखना है। लेकिन कॉपर जो आयन है वो आपका मॉलिक्यूलर सॉलिड नहीं है, तो डी ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर है कि वो आपका ऑड वन है। वो कैसा है आपका, वो मेटालिक सॉलिड है। कैसा है, मेटालिक सॉलिड है। तो डी ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर है कि कॉपर आयन जो है वो मॉलिक्यूलर सॉलिड नहीं है, वो मेटालिक सॉलिड है। नेक्स्ट क्वेश्चन थे, positively charged kernels and mobile electrons are the constant particles of dash solids. इनमें से कौन से ऐसे सॉलिड हैं जिनके पास मोबाइल इलेक्ट्रॉन्स और पॉजिटिवली चार्ज्ड कर्नल्स जो होते हैं वो as a constant particle present रहते हैं। तो याद रखना है मेटालिक सॉलिड्स में आपको कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स जो देखने को मिलेंगे वो आपके पॉजिटिवली चार्ज कर्नल्स और मोबाइल इलेक्ट्रॉन्स देखने को मिलेंगे। बी ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देते हैं, in which of the following solid conductors conduct electricity in solid as well as molten states. इनमें से कौन से ऐसे सॉलिड हैं जिसमें जो कंडक्टर्स हैं वो कंडक्ट कर लेते हैं इलेक्ट्रिसिटी को सॉलिड में भी और मोल्टन स्टेट में भी, ठीक है, या फिर ऐसे सॉलिड जिसमें जो एज अ सॉलिड में भी बिहेव कर लेते हैं कंडक्टिंग का और एज अ मोल्टन स्टेट में भी कर लेते हैं। तो यहाँ पे डी ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर है। मॉलिक्यूलर सॉलिड जो है वो मोल्टन स्टेट में भी और solid state में भी जो है वो कंडक्ट कर लेते हैं इलेक्ट्रिसिटी को। नेक्स्ट क्वेश्चन देते हैं, which of the following statement is correct. Which of the following statement is correct, इन चारों में से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। तो याद रखना है कि आयनिक सॉलिड जो है वो डक्टिलिटी शो नहीं करते हैं, ठीक है, तो यह स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट, इनकरेक्ट हो गई। तो देखो डक्टिलिटी होती क्या है कि जब हम किसी धातु को जो है वो खींच कर उसको तार बनाते हैं, वायर्स में बनाते हैं, ठीक है, तो वो डक्टिलिटी होती है। अब मॉलिक्यूलर सॉलिड जो है वो शो करते हैं मलेबिलिटी को, तो वो भी गलत है, यहाँ पर लिखा होता। तो मेलेबिलिटी क्या होती है, तो मेलेबिलिटी होती है कि जब हम किसी धातु को पीट पीट कर शीट में कन्वर्ट करते हैं, ठीक है, तो मेलेबिलिटी होती है। तो मॉलिक्यूलर सॉलिड जो है वो मेलेबल नहीं होते हैं बिल्कुल भी। तो मेटालिक सॉलिड जो है वो डक्टिलिटी शो भी करते हैं और मेलेबिलिटी शो भी करते हैं। तो सी ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर है।
तो आज के वीडियो में ये टॉप टेन क्वेश्चंस थे आपको, आई होप आपको समझ आए हों। इससे ज़्यादा आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यहाँ से नहीं देखने को मिलेंगे। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ शेयर कीजिएगा और शाम को तीन बजे जो है Chemistry और Biology बैच में मेरे साथ ज़रूर जुड़ें। आपको बेसिक बेसिक लेवल में मैं वहाँ पे आपको करवा रहा हूँ Chemistry और Biology, तो आपको हर एक एग्ज़ाम में जो है वो लाभदायक रहने वाली है। तो आप उसको एनरोल कर सकते हैं, लिंक उनके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं उसको। तो अभी के लिए फ़िलहाल इतना ही, कल फिर मिलूंगा एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, आपका दिन शुभ हो, जय हिंद।